तो पहला क्वेश्चन है, प्लासी की लड़ाई में अंग्रेजी सेना का नेतृत्व किसने किया? आंसर है रॉबर्ट क्लाइव ने। प्लासी की लड़ाई में अंग्रेजी सेना का नेतृत्व रॉबर्ट क्लाइव ने किया था। देखिए, प्लासी की लड़ाई जो है सत्रह सौ सत्तावन ईस्वी में अंग्रेजों के सेनापति रॉबर्ट क्लाइव और बंगाल के नवाब सिराजुद्दौला के बीच हुआ था। इस युद्ध में नवाब सिराजुद्दौला की हार हुए थे। क्वेश्चन नंबर टू है, बक्सर का युद्ध किस वर्ष हुआ? तो बक्सर का युद्ध जो है सत्रह सौ चौंसठ ईस्वी में हुआ था। किसके किसके बीच? तो यह युद्ध अंग्रेजों और मीर कासिम, अवध के नवाब शुजाउद्दौला और मुगल सम्राट शाह आलम द्वितीय के बीच हुआ था। इस युद्ध में भी अंग्रेज विजयी हुए थे। क्वेश्चन नंबर थ्री है, बक्सर के युद्ध में अंग्रेजी सेना का नेतृत्व किसने किया? तो बक्सर के युद्ध में अंग्रेजी सेना का नेतृत्व हेक्टर मुनरो ने किया था। क्वेश्चन नंबर फोर है, भारत में सहायक संधि की पद्धति किसने शुरू की? तो भारत में सहायक संधि की पद्धति जो है इसे सत्रह सौ अंठानवे ईस्वी में लॉर्ड वेलेजली ने शुरू की थी। क्वेश्चन नंबर फाइव है, वर्ष सत्रह सौ अंठानवे ईस्वी में लॉर्ड वेलेजली द्वारा प्रस्तावित सहायक संधि को स्वीकार करने वाला सबसे पहला शासक कौन था? तो सहायक संधि को स्वीकार करने वाला सबसे पहला शासक हैदराबाद का निजाम था। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, भारत का प्रथम वाइसराय था। तो भारत का प्रथम वाइसराय कौन था? तो भारत का प्रथम वाइसराय लॉर्ड कैनिंग था। क्वेश्चन नंबर सेवन है, मुगल सम्राट द्वारा नियुक्त बंगाल का अंतिम गवर्नर या नवाब कौन था? तो देखिए, मुगल सम्राट द्वारा नियुक्त बंगाल का अंतिम गवर्नर या नवाब मुर्शिद कुली खां था। मुर्शिद कुली खां को सर्वप्रथम सत्रह सौ सत्रह ईस्वी में मुगल सम्राट फर्रुखसियर द्वारा बंगाल का अंतिम गवर्नर या नवाब नियुक्त किया गया था। क्वेश्चन नंबर एट है, निम्नलिखित में से किस युद्ध के द्वारा भारत में ब्रिटिश प्रभुत्व की स्थापना की शुरुआत हुई? तो भारत में ब्रिटिश प्रभुत्व की स्थापना जो है प्लासी के युद्ध के साथ हुई थी। ठीक है, प्लासी के युद्ध के द्वारा भारत में ब्रिटिश प्रभुत्व की स्थापना की शुरुआत हुई थी। क्वेश्चन नंबर नाइन है, मुर्शिद कुली खां ने ढाका से अपनी राजधानी कहाँ स्थानांतरित की? तो मुर्शिद कुली खां ने ढाका से अपनी राजधानी को जो है मुर्शिदाबाद स्थानांतरित किए थे। देखिए, मुर्शिद कुली खां को दक्षिण भारत का टोडरमल भी कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर टेन है, मीर कासिम ने अपनी राजधानी मुर्शिदाबाद से कहाँ स्थानांतरित की? तो बंगाल का नवाब मीर कासिम ने अपनी राजधानी मुर्शिदाबाद से मुंगेर स्थानांतरित की थे। क्वेश्चन नंबर इलेवन है, तीसरे आंग्ल मैसूर युद्ध को रोकने के लिए टीपू सुल्तान ने अंग्रेजों के साथ कौन सी संधि की? तीसरा आंग्ल मैसूर युद्ध, तीसरा आंग्ल मैसूर युद्ध जो कि सत्रह सौ नब्बे से सत्रह सौ बानवे ईस्वी के बीच हुआ था, इस युद्ध को रोकने के लिए टीपू सुल्तान ने अंग्रेजों के साथ श्रीरंगपट्टनम की संधि की थी।
क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है, राज्य हड़प नीति किसके द्वारा लागू की गई थी? तो राज्य हड़प नीति जो थी, डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स, इसे गवर्नर जनरल लॉर्ड डलहौजी के द्वारा लागू की गई थी। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, महाराजा रंजीत सिंह के राज्य की राजधानी कहाँ थी? देखिए, महाराजा रंजीत सिंह जो थे पंजाब में सिख साम्राज्य के संस्थापक थे। इनके राज्य की राजधानी लाहौर थी। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, सिख साम्राज्य के अंतिम शासक कौन थे? आंसर है दिलीप सिंह। देखिए, महाराजा रंजीत सिंह के सबसे छोटे पुत्र महाराजा दिलीप सिंह सिख साम्राज्य के अंतिम शासक थे। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है, टीपू सुल्तान ने अपनी राजधानी किसको बनाया? टीपू सुल्तान टीपू सुल्तान कहाँ के शासक थे? तो ये मैसूर के शासक थे। इन्होंने श्रीरंगपट्टनम को अपनी राजधानी बनाया था। श्रीरंगपट्टनम वर्तमान में कहाँ स्थित है? तो ये वर्तमान में कर्नाटक राज्य में स्थित है। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है, किस सिख गुरु ने फारसी में जफरनामा लिखा था? तो फारसी में जफरनामा जो है गुरु गोविंद सिंह ने लिखा था। गुरु गोविंद सिंह सिखों के कितने गुरु थे? तो ये सिखों के दसवें एवं अंतिम गुरु थे। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन है, सिखों के धार्मिक ग्रंथ आदि ग्रंथ की रचना किसने की? तो सिखों के धार्मिक ग्रंथ आदि ग्रंथ या गुरु ग्रंथ साहिब की रचना सिखों के पांचवें गुरु गुरु अर्जुन देव ने की थी। ठीक है, आदि ग्रंथ या गुरु ग्रंथ साहिब की रचना किसने की थी? गुरु अर्जुन देव ने की थी। गुरु ग्रंथ साहिब यानी आदि ग्रंथ में गुरु नानक की प्रेरणाप्रद प्रार्थनाएं और गीत संकलित हैं। क्वेश्चन नंबर एटीन है, सिखों के सैन्य संप्रदाय खालसा पंथ की स्थापना किसने की थी? तो देखिए, सिखों के सैन्य संप्रदाय खालसा पंथ की स्थापना गुरु गोविंद सिंह ने की थी। कब? सोलह सौ निन्यानवे ईस्वी में इन्होंने गुरु गोविंद सिंह ने सोलह सौ निन्यानवे ईस्वी में खालसा पंथ की स्थापना की थी। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन है, भारत में डाक व्यवस्था शुरू करने वाला ब्रिटिश गवर्नर जनरल कौन था? तो भारत में डाक व्यवस्था शुरू करने वाला British governor general Lord Dalhousie था। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी है, सुगौली की संधि जो कि 1816 ईस्वी में हुई थी, किनके बीच संपन्न हुई? तो सुगौली की संधि जो है 1816 ईस्वी में East India Company East India Company और नेपाल के बीच संपन्न हुई थी। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन है, वोडेयार कहाँ के शासक थे? तो वोडेयार जो थे मैसूर रियासत के शासक थे। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू है, लॉर्ड कॉर्नवालिस की कब्र कहाँ स्थित है? आंसर है गाजीपुर में, उत्तर प्रदेश में। लॉर्ड कॉर्नवालिस सत्रह सौ 1786 से 1786 से 1793 ईस्वी तक बंगाल का गवर्नर जनरल रहा था। इसने सत्रह सौ तिरानवे ईस्वी में अस्थायी बंदोबस्त की पद्धति लागू की थी। कॉर्नवालिस को भारत में सिविल सेवा का जनक भी कहा जाता है। इसकी मृत्यु 1805 ईस्वी में गाजीपुर, उत्तर प्रदेश में हुई थी। यहीं पर इसकी कब्र स्थित है। क्वेश्चन नंबर 23 है, भारत का प्रथम गवर्नर जनरल था। आंसर है लॉर्ड विलियम बेंटिक। देखिए 1833 ईस्वी के चार्टर एक्ट द्वारा बंगाल के गवर्नर जनरल को भारत का गवर्नर जनरल बना दिया गया। इस प्रकार भारत का प्रथम governor general Lord William Bentinck हुआ। क्वेश्चन नंबर 24 है, द्वैध शासन नीति को किसने समाप्त किया था? तो द्वैध शासन नीति को सत्रह सौ बहत्तर ईस्वी में वारेन हेस्टिंग्स ने समाप्त किया था। लास्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 25, सुरक्षा प्रकोष्ठ नीति किससे संबंधित है? तो सुरक्षा प्रकोष्ठ नीति जो है यह वारेन हेस्टिंग्स से संबंधित है। तो फ्रेंड्स ये थे Indian History के टॉप 25 क्वेश्चन आंसर। अगर ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रही हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक तथा शेयर जरूर कर दीजिएगा। अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.